विकास का वहाँ बरवाडीह ने कर ले है, चुरचू में कर ले है, या जहाँ जहाँ कंपनी खुलल है वहाँ वहाँ का विकास कर ले है से खुद हम देख के आयल हिए। और जो उस विकास कर ले है नहीं वैसन हम इनके विकास ना चाहिए।
कंपनी वापस जाओ, आज का ग्राम सभा रद्द हुआ।
पकरी बरवाडीह में जो खदान निकला हुआ वहाँ प्रतिदिन एक्सीडेंट हो रहा है। उससे कितना माँ बहन के या तो किसी का पत्नी का रोना पड़ रहा है ज़िंदगी भर के लिए।
हम खड़े हैं झारखंड के बड़कागांव प्रखंड, ये रांची से करीबन 100 किलोमीटर दूर है और ये बड़कागांव विधानसभा क्षेत्र है। तो यहाँ पे, यहाँ पे जिस जगह पे हम खड़े हैं यहाँ पे है, ये आवंटन किया गया है कोल ब्लॉक के लिए अडानी को। अडानी जी को ये कोल ब्लॉक आवंटन किया गया था। तो यहाँ पे अडानी साहब अभी कोयला निकालेंगे और यहाँ से बिजली घरों को कोयला पहुँचाएंगे। तो यहाँ पे जो महिलाएं बैठी हैं ये सब आप देख रहे हैं, ये पूरे के पूरे ये किसान लोग हैं। तो इन्हीं की ज़मीन से कोयला निकालना है अडानी को और भारत सरकार के द्वारा संचालित जितने भी पावर प्लांट हैं उनको कोयला पहुंचाना है। तो ये जो किसान तबके लोग हैं ये बैठे हैं कि खेती वाली ज़मीनें हैं, तो ये खेती वाली ज़मीनें अगर इनको कोयला खदान के लिए ले लिया जाए तो इनको क्या तकलीफ़ें हैं, क्या तकलीफ़ आने वाले समय में होगा और ये अपनी ज़मीन को क्यों नहीं देना चाहते हैं। इसी को लेकर यहाँ पे एक अडानी द्वारा आम सभा रखी गई है, उसी को लेकर उदी-, उसी का विरोध जताने के लिए ये लोग यहाँ पे आज बैठे हैं। तो हम इनसे जानने की कोशिश ये करेंगे कि इनको यहाँ पर अडानी साहब के आने से या और इनके ज़मीन से कोयला निकालने से इनको क्या-क्या परेशानियां होगी और क्या-क्या दिक्कत होगा और ये अपनी ज़मीन अडानी साहब को क्यों नहीं देना चाहते हैं। तो जिला प्रशासन द्वारा एक फरमान आया है कि यहाँ पर अडानी द्वारा आम सभा कराया जाए, तो इसी के विरोध में ये लोग यहाँ पे आज बैठे हैं। तो चलिए आज जानने की कोशिश करेंगे कि क्या इनका विरोध क्या है और ये क्या विरोध क्या जताना चाहते हैं। बैठनी है तुहिन काहे बैठली?
काहे बैठल अपना ज़मीन के लिए।
तो जमीन अगर दे, दे तो, तो बोले तो ना कि हम तो विकास करके देबो, तो फिर क्या दिक्कत है?
हम लोग का ज़मीन नहीं देना है, कोलवरी नहीं खोलाना है, अपना ज़मीन नहीं रहना है, अपने खेती बाड़ी करके जीना है।
तो जिंदगी भर खेती बाड़ी करते रहे, विकास ना चाहिए?
ना चाहिए हम लोग का खेती बाड़ी बहुत है, खेती बाड़ी बहुत है।
हाँ? खाली खेती बाड़ी करबे, विकास ना चाहिए?
ना विकास ना चाहिए हमरा। विकास चाहिए तो का हम कंपनी के देके हम अपन कतारी रोपबै, धान रोपबै, गहूम रोपबै, आलू रोपबै, तो ओकर से खैबै कमेबै, तो बाल बच्चा के पढ़ेबै लिखेबै। अब का करबै हम कंपनी के देके रुपैआ लेके हम कहूँ कमा जेबै? हम कमा जुकुर हियै।
तो तू ही अगर जमीन उमीन ना देबी, कोयला वोला ना निकालते तो दिल्ली बम्बई में बिजली उजली कैसे चलते?
दिल्ली बम्बई नहीं समझेगी कंपनी वाला, कंपनी वाला समझे, हम ना समझे।
हम्म? तो सरकार भेजले है ना, कंपनी वाला थोड़ी, सरकार भेजले है कि जाइए किसानों की ज़मीन से कोयला निकालिए और हमको कोयला दीजिए।
तो विनाश करो है, कोयला लेके विनाश करते का हम का यहाँ खेती बाड़ी रहते अपन हम कोड़ कमा के करहा लगा के कोड़ी से कोड़ के खेत बनौलिए, काहे बनेलिए? अपन बाल बच्चा कह के नहीं, अपन जीवन कह के नहीं, का कह के केलिए?
तो लेकिन का का पैदा करो ये जमीनवा से, का का पैदा करो ये सालों भर?
सालों भर पैदा करो ये, पहले धान करो ये, ओकर बाद आजकल कतारी रोपो ये, ओकर बाद प्याज रोप ले हिए, ओकर बाद लहसुन रोपो ये, अथी कतारी पैदा करके भी गुड़ बना के बेचो ये, तभी सब बाल बच्चा के पढ़ावो लिखावो ये, और का करो ये।
अच्छा, तो आप तो का विरोध का करे बैठली हुए एकदम नखत देना जमीनवा
ना, जमीन कभी ना देबै, कंपनी आपस जाए, अडानी कंपनी आपस जाए।
हाँ? अच्छा, आप लोग हाँ बोलिए दादी, का बोलिए चलिए।
हमीन इतने खुशहाली है, हमीन खेती में खुशहाली है, हमीन अडानी के कभी ना जमीन जमीन दिए चाहो है।
खेती में खुशहाली, तो सरकार सरकार ओकरा भेजले कि जाइए वहाँ पे विकास कीजिए, लोग बहुत परेशान हैं।
तो सरकार तो भेजले है, लेकिन हमीन के परेशानी बढ़ावे के लिए भेजले, हमीन के रोजी मारो है, हमीन के रोजी ना दिए था, हम ना हमीन के रोजी कभी ना दिए थे, हमीन के परेशानी बढ़ावे था।
कैसे? हम्म ना। अच्छा, मतलब खेती में खुशी है तो इनके विकास ना चाहिए।
हमीन खेता खेती ने खुश है, हमीन के कई पीढ़ी तक चलता और चल हमीन इतने बाल बच्चा के हमीन खुशहाल।
जैसे कि कंपनी का कहना है, जिला प्रशासन का कहना है, झारखंड सरकार का कहना है और केंद्र सरकार का कहना है कि यहाँ पे अडानी आएगी, विकास करेगी और आपको जिस तरह से अभी विकास बड़कागांव में दिख रहा है, चट्टी बरियातू हो गया आपका, केरेडारी हो गया आपका, पकरी बरवाडीह कोल खनन परियोजना हो गया आपका, तो वहाँ पे विकास जिस तरह से किया जा रहा है, वहाँ पे यहाँ पे भी वो विकास ऐसी करना चाहती है। तो आप लोग
वो विकास नहीं करता, विनाश करता है। वो सिर्फ वो उजाड़ता है, जंगल जमीन सबको उजाड़ता है। वो कभी किसी का कुछ नहीं लाभ नहीं होता, उसका लाभ है, हम लोग का लाभ नहीं होता है। रखता भी है नौकरी में तो कुछ दिन बाद वो हटा देता है। इसलिए हम लोग को ना ना जमीन देना ना कुछ नहीं देना, हम लोग को कुछ नहीं देंगे उसको। कोई प्रतिदिन एक्सीडेंट होता है, मर रहा है, उसका ना मुआवजा भी नहीं देता है, यहाँ तक कि रख भी लेता है, कुछ दिन के बाद निकाल देता है। इससे अच्छा कि हम लोग उसको देना ही नहीं चाहते। वो विनाश करता है, वो कभी वो नहीं विकास कर सकता है। इसलिए अब हम लोग नहीं देंगे तो नहीं देंगे। अडानी कंपनी वापस जाए, उसका आम सभा रद्द करे, वो हम लोग यही चाहते हैं, इससे ज़्यादा और कुछ नहीं चाहते हैं हम लोग को नहीं चाहिए।
तो लेकिन जैसे जैसे ये जो ज़मीन है, जो सरकार बोलती है तो गैर मजरूआ ज़मीन है, ये आप लोग की ज़मीन है नहीं, तो फिर आप लोग कैसे लड़ेंगे, लड़ रहे हैं?
कैसे लड़ेंगे? ये हमारा ही जमीन है, गरमजुआ है या रैती जो भी है वो हमारा है। जो पुरखौती चलल आ रहा है, चलते आया है, वो सभी हम ही लोग के अंडर में, तो हम लोग गरमजुआ कैसे नहीं हमारा है? वो उसमें हम लोग रह रहे हैं इतना दिन से, हम लोग का बाप दादा रहते हुए इतना दिन से रखे हैं, तब ना गरमजुआ जमीन है। तो आज वो बोल रहे हैं कि हमारा है, उनका नहीं है, वो हम लोग का है, गांव वाला का है, ग्रामीण का है। तो इससे उनका ये सिर्फ अभी के लिए बोल रहे हैं कि हम हम लोग का सरकार का, सरकार का नहीं है, वो ग्रामीण।
रद्द होना चाहिए। और जो हम लोग का खेती बाड़ी है उसी से हम लोग जी लेंगे, खा लेंगे। और बहुत लोग जी जी के खा के चले गए और अभी हम लोग हैं। और आने वाले पीढ़ी में जो बच्चे सब आएंगे वो भी जी लेंगे।
मतलब आप लोगों का कहना है कि जो खेती वाली ज़मीन है उसे कोयला ना निकाला जाए।
ना निकाला जाए। देखिए बरवाडीह पर और वहाँ का भी जो गांव का आदमी को घुसाया था कंपनी में, उसको सबको निकाल दिया है। अब बाहरी बाहरी आदमी ला के घुसा दिया, तो वैसा रोजगार हम लोग नहीं चाहिए।
काहेल विरोध करे यहाँ बैठली?
हमीन अपन बचाव जमीन बचाव खातिर बैठल हियै। हमीन जब जमीन कोई हालत में कोई प्रकार में ना देबै, काहे जमीन हमीन के लागे। हमीन के ससुर सास हमीन के बहुत आ राजा ससुर सब हमीन के जमीन बनैले थिन। गरमजरुआ जमीन वो लेवल चाहे लगल है, गरमजरुआ जमीन कोई हाल में ना देबै। कैसहू वो कुछ करता है, कहता है कि हम इतना जमीन के बदले मिट्टिया के बराबर जमीन देते थी, रुपया देता है, लेकिन तभी पर हम नहीं, हमीन ना देबै। काहे कि हमीन के जमीन है के हमीन हमीन यहाँ से सब बाल बच्चा पढ़ैले ही है, बाल बच्चा के भी बेटी शादी कर ले ही है। हमीन खेती से कमाए के हजारों हजारों के प्रकार हमीन यहाँ के जमीन के मिट्टी से हमीन उपजावो ही है फसल, और वो काहे देबै ओकरा बर्बाद करे ले, हमीन के रोवावे ले।
सालों भर पैदा करो,
एकदम सालों भर हर एक फसल का उतना गिनती नहीं गु कर पाएगा, उतना फसल पैदा करते हैं।
मतलब हम इन गिने ना सकबे कि का का पैदा कर,
हाँ उतना फसल, हाँ उतना एक सौ अस्सी बुझा कि सौ गो फसल पैदा करो है, तो वो का देते हमीन के, वो कर काहे देबै ओकरा, कोई हाल में ना देबै।
जैसे दो चार गो नंबर बताई का का पैदा कर,
हाँ दो चार गो नाम बहुत है। अभी केतारी है, गेहूँ है, लहसुन है, प्याज है, और भी ये सब जैसे कि और गेहूँ अथी है, आलू है, आलू है, उसमें में सरसों है, बहुत फसल है। मतलब उतना मुंह में कितना है, लेकिन कि सालों भर खेती हम लोग का एकदम लगाते रहते हैं, एकदम कभी।
मतलब ये एक चीज एक चीज खत्म होला तो दूसरा चीज लगाई।
हाँ बस, हाँ एगो फसलवा में एगो खेतवा में कम से कम दस गो फसल लगा हुई है। एक ठो आलू रोपलिए, ओकल में मूली पैदा है, बीट पैदा है, गाजर पैदा है, सब कुछ मतलब है। तब काहे ले देबै ओकरा जमीन हमहिन, कोई हाल में ना देबै। अडानी है यहाँ यड़े आवे ना वो हटे, बस हमहिन वही विरोध में यहाँ बैठल है।
किस बात को लेकर विरोध के लिए बैठे हैं आप लोग यहाँ पे?
हमको कितना पैसा देगा जब कंपनी अगर ज़मीन ले लेगी और हम लोग जो यहाँ फसल बहुफसलीय ज़मीन जो है हम लोग को, और अगर वो ले लेगा तो हम लोग क्या करेंगे यहाँ अपने बाल बच्चा के लिए। और जो मेरे दादा परदादा सब जो मैंने ज़मीन रखे हैं, और अगर हम लोग नहीं रखेंगे तो मेरे बाल बच्चा के लिए क्या होगा भविष्य के लिए।
तो खेती वाली ज़मीन में सरकार उनको परमिशन दी है कि आप लोग जाइए वहाँ से कोयला निकालिए और देश के विकास के लिए हाथ बढ़ाइए, तो फिर आप लोग देश के विकास में तो रोड़े बढ़ रहे हैं, मतलब आप लोग देश को विकास नहीं चाहते।
नहीं, हमको नहीं चाहिए। जो हम लोग को ज़मीन है वही रहने दे, और जो अडानी कंपनी आए, चाहे NTPC आए, चाहे जो आवे, अपने जगह पे वो वापस चल जाए। हमको मतलब नहीं है देने से, ना नौकरी से मतलब है। कितना एक अगर एक एक एकड़ ज़मीन में अगर वो अड़तालीस हज़ार अड़तालीस लाख चाहे कितना रुपया दे, कितना दिन तक वो रुपया हम लोग जगह रहेगा, वो तो घटता ही जाएगा ना, सालों साल घटता ही जाएगा। तो हम लोग क्या करेंगे बाल बच्चा भविष्य के लिए क्या क्या करेंगे हम लोग, सो बता दीजिए।
हम्म?
तो खेती वाले खे, जो खेती करके ही आप लोग संतुष्ट हैं?
हाँ, खेती करके संतुष्ट हैं हम लोग और उसी से आगे बढ़ाएंगे और बाल बच्चा के लिए वृद्धि करेंगे।
बैठा ना तो इनका विरोध के लिए बैठा है?
हम लोग का विरोध है कि हम लोग कंपनी नहीं यहाँ खोलने देंगे।
हम्म।
हम लोग कमाते हैं, खाते हैं, गरीब दुखिया है हम लोग। किसी को खेती में हम लोग कमा खा के जीते हैं और कंपनी यहाँ खोल देगा तो हम लोग कहाँ जाएंगे।
अच्छा, मतलब खेती से कमा कमा खा के आप लोग संतुष्ट हैं, आप लोग नहीं देना चाहते जमीन?
हाँ, हम लोग संतुष्ट हैं।
चीज के विरोध के लिए यहाँ बैठा ना तुम?
हमीन यहाँ बैठल हियो, अडानी के यहाँ आम सभा होवे आवे थो, वही आम सभा के हमीन रद्द करे चाहे थियो और वही विरोध लेके हमीन बैठल हियो।
एक मिनट, विरोध का चीज़ के करे लगल ना? जैसे कि अगर सरकार भी बोले लगल और कंपनी भी बोले लगल कि हमीन यहाँ आएबो तो विकास करबो, जैसे विकास हमीन बरवाडीह में कर लियो, बड़का गांव में सब कर लियो, तो फिर यहाँ आए लियो तो विकास काहे न करे देते हैं?
विकास जितना बढ़िया हमीन के खेती से विकास हो रहा है, जितना बढ़िया हमीन खेती से बाल बच्चा के पढ़ावे लगल है, उतना बढ़िया वो नौकरी दे के ना पढ़ावे पारतो। जितना बढ़िया हमीन खेती से जिए खात ही और सब चीज़ के मतलब इनके कोई चीज़ के कमी ना है, कोई चीज़ के सब्जी के कमी ना है। अभी बारह गांव इलाका में भी धान पैदा कहीं ना होले, लेकिन यहाँ धान पैदा भेलै। और यहाँ गोंदलपुरा में धान पैदा होले, उन्हें मर भी गए लेकिन गोंदलपुर में एक भी खेत ना मरले है।
बड़का गांव में कहीं धान पैदा होने लगे, गोंदलपुरम हो है,
और यहाँ धान पैदा करके अपने भी खलिए और कई देश के भी खियले ही है, कई गो पेट के भी पोसले ही है। तो वैसा जमीन हम इनके कहाँ मिलते हैं? का वो विकास कर ले है, विकास करे जगह ने विनाश करे लगल है। वही हम NTPC के या अडानी के या कोई भी कंपनी के कहो है कि जहाँ तू खोलले हैं वहाँ तू विकास करके पहले देख ली और वहाँ के जनता के रोजी रोजगार दे ली, वहाँ के जनता के तू नौकरी दे ली, ओकर बाद यहाँ आई हूँ तू नौकरी दी। और हम इनके विकास के बारे में तो हम इनके बोली हूँ, लेकिन वहाँ देखे थे खुद वो अपन जहाँ क्षेत्र में जो खोलले है वहाँ विकास न करे पारे और वहाँ वो नौकरी न दिए पारे, तो हम इनके का नौकरी देते वो?
तो जिला प्रशासन बोले लगल है, झारखंड सरकार भी बोले लगल है, केंद्र सरकार भी बोले लगल है कि वहाँ इतना बड़ा विकास कर दिले है, तो फिर तुहिन के ऊपर ही इल्ज़ाम लगाए थे तो उनकी आप लोग ही देश को विकास के लिए रोक रहे हैं, तो फिर कैसे चलता है?
का विकास कर ले? चुरचू बड़ी दूर ना है, बड़का गांव बड़ी दूर ना है, और जहाँ जहाँ खुलल है ने वहाँ वहाँ हम सब देख के आयल हियै। कतना है से नौकरी नखन देले, नौकरी के चक्कर नहीं जाथिन ऐसे कुछ रोजी रोजगार नखन देले, जाथिन कोयला बिछी, कोयलो बिछे जहाँ तो ऊपर से ढकेल दोथिन पत्थन और ऊपर से चट्टान गिरा दोथिन और चटा चटा से वहाँ मोरे लागल हथिन, तो वो विकास कहवा लागल है? कौन चीज विकास करे लागल है? कोई कुछ करता है, कतनो कुछ करता है, वकील जे करतथिन से करतथिन। हमीन गंदरपुरा के सब आदमी सब ग्रामीण एकजुटता बना के रहबै और चाहे जे भी कंपनी एतै, चाहे अडानी आवे, NTPC आवे, अडानी के बाप कहे ना आ जाए, लेकिन हमीन जमीन दिए वाला ना ही है। हमीन यही विरोध में बैठल रहबै।
का चीज के विरोध करे ले बैठली दादी यहाँ?
कंपनी आवे था जमीन लूटने के लिए, से के चलते हमें विरोध में बैठल है। कंपनी के जमीन हमीन को सुरत पर को ग्रामीणों ने एक इंच ना देवे, खड़ा होवे के जगह ना देवे ओकरा। हमीन एकर से सब चीज पैदा करो हिए, खा हिए, बाल बच्चा के पोसावे। अभी ओकरा जमीन दे देबै हम इनके एगो बाल बच्चा के पढ़ावे ले एगो खतियान न रहते तब हम ना जमीन देबै। यही जमीन से हम सब फसल पैदा करके बाल बच्चा के पढ़ावो हिए और सब चीज़ हम करे लागल है। कहाँ देबै ओकरा जमीन?
सब खेती से करो ही।
हाँ, सब चीज़ खेती से करो ये कमा के। अब महीना ले ओकरा हम आसरा देखते रहबै कि हमरा महीना देतै, सब महीना देतै कि गढ़वा खड़तै ओकरा धकेल के मोरैतै उ। और मोरावे लगल हन, जहाँ खंडले है खोलले है तहाँ वो हमें नौकरी ना चाहिए यहाँ। और हमें कुछ विकास ना करते, कुछ ना, वो सबके विनाश करते, वो विनाश करे आवे थे।
तो तो बोले तो कि हम विकास कर दबो यहाँ आके, तो
ऐसा ऐसा आदमी हमें ना चाहिए यहाँ। ये सीधा आवे सीधा अपन चल जाए। तन एकरा तो अभी इतने होवे थे, अब का एकरा करबन हम ग्रामीणों ने मिल के सही सोच ली ना, हम इनके विकास ना चाहिए।
तो विकास ना चाहिए तोरा।
ऐसा न कसन विकास। अभी हमन घर आवे वो ओकरा नौकर खटेबे, ये तक हम कोयला कोड़ के देबै, गाड़ी से लेके जा खरीद के ओकरा देबै यहाँ जमीन कोयला कोड़े ले, वो होशियार है।
खेतिया खेतिया तो इन सालों भर करो
हाँ, सालों भर, हर साल हर महीना ने कहूँ ना कहूँ नहीं कहूँ ना पैदा हुआ से सामान यहाँ हम पैदा करो यार खाइए और बेचो ये भी।
अडानी टैक्स देते से हम इन्हीं टैक्स देबै।
अभी हम इनका गुड़ प्रखंड ने पूरा जिला से झारखंड तक ले बिहार तक ले गुड़ जा है।
यहाँ से,
हाँ, और खाथिन। और अभी गुड़ देख कतारी कतना हम इनके अभी लगल है से। अभी तिल संक्रांत के गुड़ पूरा प्रखंड ने खैले थिन लेके बेच के खरीद के।
गोंदलपुरा से।
हाँ, गंदलपुरा से। तब कहा देबै खेती हमें।
काहे काहे ले यहाँ बैठल तू ही और केकर विरोध करे लगल?
हम अडानी के विरोध करे थी, हर बार ही परेशान करे थे, तीन बार चार बार हम लोग ने ये छठा बार है, छठा बार से हम विरोध करे थी, लेकिन तब पर भी मैंने ये है, लेकिन वो अगर आवले से कोई काम ना चलते। हम इन कोई शर्त पर ना, कोई शर्त पर जमीन ना मिलती
एकदम एकदम नखा देना जमीन। खेती हम संतुष्ट ना चाहिए तो इनके विकास।
ना। हम अभी खेती बाड़ी से भी हमार बच्ची पीजी करे थे, एगो एगो बीए फाइनल करे थे, बचवा है से बोर्ड इंसा लिखता है, तो ये सब करे देता है, लूट लेता है तो हम बजा के बाल बच्चा के हम बढ़िया से खियावो ना पारबे, तो फिर कहाँ पढ़ेबे ओकरा।
तो बोले तो नौकरी दबो पैसा दबो।
कुछ नौकरी ना देतो, कुछ ना। आगे बरबडी तने गढ़ा कर कर और वहाँ कदीमन के रोवा रोवा और धर ले हम सब जने तने भेल चले थथिन, मने चार भाथिन से चार गो गोतिया बन गेलथिन, मने अथी जगह बन गेलथिन, मिले जाथिन जगह तरी, तो वो तरी हम के कर देतो। हम को शर्त पर जमीन नहीं।
अभी जो इतना देर से आप लोग यहाँ बैठे थे, अभी आम सभा हुआ तो कोई ना अंचल से आया ना कोई कंपनी वाले आए, तो क्या अभी क्या समझे इसको?
हम लोग यही समझ रहे हैं कि यहाँ कंपनी वाला इसलिए नहीं आया कि हम लोग का पुरजोर विरोध देख करके वो डर गया हम लोग से, क्योंकि उसका हर जगह विरोध ही विरोध है। और ये विरोध सिर्फ हमारा गोंदलपुरा ही नहीं पूरे भारत में है, इसलिए वो उससे गोंदलपुरा से उसको डर हो गया, इसलिए वो कंपनी वाला नहीं आया।
अच्छा, एक चीज़ और संक्षेप में से बता दीजिए कि आज करने वाला क्या था यहाँ पे आकर, कंपनी और अंचल अधिकारी आके यहाँ पे करने वाले क्या थे?
आज अंचल अधिकारी जो है वो अपना चिट्ठी में लिख करके भेजा था और उनको आना था, सीओ या सीआई जो भी आते उनको आना था, लेकिन वो भी यहाँ का विरोध दे करके नहीं आए। यहाँ आम सभा करना था, वो हम लोग अगले बार भी दस तारीख को गाली में था, उसको भी वो अपने रजिस्ट-, मेरा रजिस्टर में भी लिख के गए कि आज का आम सभा रद्द किया जाता है। तो इसी मनोबल को देखते हुए कि वहाँ का ग्रामीण जो है सब ग्राम सभा या आम सभा होने ही नहीं देता है तो हम क्यों जाएंगे, ये समझ करके वो हार गया और हम लोग जीत गए।
तो यहाँ वाला आम सभा कैसे रद्द मानेंगे जब अंचल अधिकारी को आया ही नहीं, तो यहाँ का आम सभा जो आज यहाँ होने वाला था वो रद्द कैसे हो पाएगा?
हम ये समझ रहे हैं कि वो आया नहीं, इसका मतलब हम जीत गए, वो हार गया, उसको डर हुआ इसलिए हमसे नहीं आया, हमारे पास नहीं आया वो आम सभा करने के लिए। आम सभा करने के लिए वो आता तो ऑटोमेटिक है कि हम अपना रजिस्टर में उससे लिखाते कि आप लिख के जाइए कि आज कभी आम सभा रद्द किया गया।
तो आज आप लिखेंगे वो रजिस्टर में कि यहाँ पे अंचल अधिकारी नहीं आए जिसके कारण से आम सभा रद्द हो गया?
जी आज, आज भी हम लोग रजिस्टर में लिखेंगे कि आज का कोई नहीं, कोई पदाधिकारी कोई अंचल से या कोई भी नहीं आए तो इसको हम पूरे ग्रामीण बलोदर, गोंदलपुरा, गाली जितना भी है, हाहे फुलांग जितना भी ग्रामीण है, हम लोग इसको समझेंगे कि ये रद्द किया जाता है ये आज का आम सभा।
मोहगाई पंचायत का ये बलोदर गांव है जहां पर एक अंचल अधिकारी द्वारा आम सभा रखी गई थी जो वो समय पे नहीं पहुंच पाए और अभी आने का भी समय नहीं लग रहा क्योंकि तीन बज गए हैं। तो यहाँ के ग्रामीणों ने फैसला किया कि ये रद्द हो चुका है ऑलरेडी जब अंचल अधिकारी यहाँ पे नहीं पहुँचे। तो ये जो आप ग्रामीण देख रहे हैं ये किसान तबके लोग हैं, यहाँ की भी इनका विरोध हुआ, गाली में विरोध हुआ, उसके बाद ये यहाँ पर आए थे।
यहाँ में जमीनों
अभी इनका आने वाला, अभी आने वाला और क्या है आपका, कल का क्या प्लान है आपका?
कल का प्लान है कि फिर अगर वो पंद्रह तारीख का एक गोंदलपुरा में भी आम सभा लिखा है, अगर वो आता है तो हम लोग पुरजोर विरोध करेंगे फिर से, और जब तक वो भागता नहीं है तब तक हम लोग विरोध ही विरोध करेंगे।
तो कल का क्या है, कल हजारीबाग में क्या है आप लोग का?
कल हजारीबाग में है कि अडानी भगाओ ये प्रोग्राम है, फिर उसके बाद है कि अडानी भगाओ भारत बचाओ।
अच्छा, अच्छा,
तो हम लोग का पूरे ग्रामीण का सोच है कि हम लोग भी उस कार्यक्रम में जाएंगे, क्योंकि हम लोग को भी अडानी को भगाना है।
चलिए, तो ये, ये था अडानी का। ये लोग इस तरह से चुपचाप विरोध कर रहे हैं, ये मौन धारण विरोध था, ना कोई लड़ाई ना कोई झगड़ा, ये आराम से बैठे थे और ये अपनी ज़मीनों के हक के लिए लड़ रहे हैं। इनका कहना है कि हम ज़मीनें नहीं देंगे, ये उपजाऊ ज़मीन है, बहुफसलीय ज़मीन है जिससे हम खेती करते हैं और साल भर इसे खेती करके हम खाते हैं और अपनी आजीविका चलाते हैं। ये इनका विरोध है। तो आप लोग सब विरोध में, विरोध में ही आए हैं आज?
कंपनी वापस जाओ, आज का ग्राम सभा रद्द हुआ, आज का आम सभा रद्द हुआ, आज का आम सभा रद्द हुआ, आज जल जंगल जमीन हमारा है, जल जंगल जमीन हमारा है।
बोलिए।
जल जंगल जमीन हमारा।
हमारा है, हमारा।
जल जंगल जमीन हमारा है, हमारा है। अडानी कंपनी वापस जाओ, वापस जाओ। जल जंगल जमीन नदी नाला हमारा है, हमारा है। अडानी कंपनी वापस जाओ, वापस जाओ।